Hello friends, welcome back to my YouTube channel. और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग इंटीग्रेशन करने वाले हैं अपने hibernate को spring फ्रेमवर्क के साथ, spring MVC के साथ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको याद हो तो हम लोगों ने यहाँ पे एक spring MVC का क्रैश कोर्स किया था। ये वाली वीडियो है spring MVC क्रैश कोर्स। अगर आप जाके यूट्यूब पे सर्च करते हो spring spring MVC crash course learn code with Durgesh, तो आपको सबसे टॉप पे हमारी वीडियो मिलेगी, ये वाली वीडियो। इसमें हम लोगों ने एक सिंपल सा प्रोजेक्ट बनाया था जिसमें हम लोगों ने डेटाबेस नहीं यूज़ किया था। इस प्रोजेक्ट को मैं रन करके अच्छे से क्या करता हूँ पहले समझाता हूँ, उसके बाद हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग अपने hibernate को इसी वाले प्रोजेक्ट के साथ इंटीग्रेट करेंगे, जिससे कि हमारा जो डेटाबेस, हमारा जो डेटा होगा टू do का, वो डेटाबेस में पहुंच जाए। तो हम लोग यहाँ पे सबसे पहले रन करते हैं अपने प्रोजेक्ट को। तो हम लोग टू do app है मैं हम लोग का प्रोजेक्ट, सिंपली राइट क्लिक करेंगे फ्रेंड्स और यहाँ पे रन ऑन सर्वर कर देंगे और फिनिश कर देंगे। थोड़ा सा टाइम लेगा और ये प्रोजेक्ट रन हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली हम लोगों ने दो ऑप्शन दिया था, एक ऐड टू do और एक व्यू टू do. अगर आप ऐड टू do पे करते हो तो यहाँ पे आपका टू do आ जाएगा। तो यहाँ पे लिख दोगे फर्स्ट टू do, अपना कोई भी टू do लिख सकते हो और यहाँ पे इसका कंटेंट लिख देते हो। तो मैं लिख देता हूँ content of the first to do. और अगर आप ऐड कर देते हो टू do को तो आप देखो एडेड सक्सेसफुली एडेड। अगर आप व्यू पे जाओगे तो आपका एक टू do आ गया। इस तरीके से ऐड कर सकते हो अपने सेकेंड टू do को, सेकेंड टू do, और यहाँ पे content of the second to do और यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो ये मैं हम लोगों ने बनाया था spring MVC की हेल्प से। यहाँ पे आपके टू डूज आते जाते हैं। बट इस इस वाले प्रोजेक्ट की एक डिसएडवांटेज है कि ये जो डेटा है ये परमानेंट नहीं सेव हो रहा था। अगर आप अपने एप्लीकेशन को ऑफ कर दोगे, that means running mode से बंद कर दोगे, तो आपका ये सारा डेटा चला जाएगा, क्योंकि ये जो सारा डेटा है वो स्टोर हो रहा था आपके application context, that means servlet context के ऑब्जेक्ट में। बट हम चाहते हैं अब कि हम लोग hibernate की hibernate का यूज़ करें spring के साथ, और हम लोग ये जो है डेटा ये स्टोर कर दें हम लोग कहाँ पे, अपने डेटाबेस में, अपने डेटाबेस में स्टोर कर दें। तो यही काम हम लोग करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलते हैं बिना किसी टाइम को वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको सबसे पहले चीज़ें समझाऊंगा फिर बताऊंगा, तो इसीलिए आप क्या करिए, सबसे पहले आप ये वाली वीडियो जाके देखिए। काफ़ी लम, लंबी वीडियो है, लेकिन इसमें आप spring MVC के मोस्टली कॉन्सेप्ट सीख जाओगे। आप इसको फास्ट फॉरवर्ड करके भी देख सकते हो। तो इस वाली वीडियो का लिंक भी मैं क्या करूंगा, करंट वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप जाके देख लीजिएगा। तब जाके इसको यहाँ पे एक्सेस करिएगा। और मैं क्या करूँगा, ये जो हम लोग की वीडियो है ये हमारे सर्वलेट सीरीज़ की वीडियो, हम लोग के hibernate सीरीज़ की वीडियो है। तो ये हमारी वीडियो जाएगी यहाँ पे ट्वेंटी एट्थ वीडियो जाएगी hibernate with spring integration, ठीक है, या spring with hibernate integration यहाँ पे जाएगी, तो आप सीख जाओगे। मैंने यूट्यूब पे सर्च किया, मोस्टली ये चीज़ें आपको कोई नहीं बताता है, तो आप क्या करिए ये चीज़ें समझिए। और अभी जब हम इसके बाद स्प्रिंग की सीरीज़ लाएंगे, spring mvc की सीरीज़ लाएंगे, तो इसमें भी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो बिना किसी टाइम को वेस्ट किए चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। तो हमारा ये है मेन प्रोजेक्ट। तो यहाँ पे हम लोगों ने डेटा को स्टोर करने के लिए कुछ चीज़ें यूज़ की थी। अगर हम यहाँ पे आ जाएं सोर्स रिसोर्सेज में, तो हम लोगों ने यहाँ पे एक लिसनर बनाया था। सो, अब हमें ये लिसनर नहीं चाहिए, तो इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। तो ये लिसनर मुझे नहीं चाहिए, तो इस लिसनर को सिंपली आप डिलीट कर दीजिए। तो com dot l पे राइट क्लिक करिए और सिंपली इस लिसनर को आप यहाँ से डिलीट कर दीजिए। मुझे ये लिसनर नहीं चाहिए क्योंकि मैं, मेरा सारा डेटा डेटाबेस में जाएगा। नेक्स्ट, अब आप यहाँ पे आ जाइए एस आर सी के अंदर, मेन के अंदर, वेब ऐप के अंदर और वेब डॉट एक्स एम एल के अंदर। और यहाँ पे आपने लिसनर की, आपने लिसनर की देखिए एंट्री की थी, इस लिसनर की एंट्री भी हटा दीजिए और सेव कर दीजिए, ठीक है। इस लिसनर की आप एंट्री हटा दीजिए और सेव कर दीजिए, परफेक्ट है। नेक्स्ट, अब ध्यान से देखिए, अब आपको क्या करना है, अपना pom dot X M L open करना है और कुछ डिपेंडेंसीज आपको लगानी है यहाँ पे, क्योंकि हम लोग यूज़ करेंगे hibernate, तो ऑब्वियस ही बात है हमारे पास hibernate की डिपेंडेंसी होनी चाहिए। और hibernate को स्प्रिंग के साथ इंटीग्रेट करने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी स्प्रिंग ओ आर एम की डिपेंडेंसी। तो आप गूगल पे आइए और यहाँ पे गूगल पे दो तीन डिपेंडेंसी सर्च करिए। सबसे पहले सर्च करिए hibernate मेवन, hibernate मेवन। तो आपको hibernate मेवन से जाके डिपेंडेंसीज को लाना है और अपने प्रोजेक्ट में पुट करना है। तो मैं सिंपली यूज़ करूंगा 5.4.5, ठीक है। ये वाली डिपेंडेंसी सिंपली आप कॉपी कर लेंगे यहाँ से और आ जाएंगे अपने pom dot X M में सिंपली पेस्ट कर देंगे। तो आपको डिपेंडेंसीज वाले टैग के अंदर पेस्ट करना है। नेक्स्ट, अब आपको स्प्रिंग ओ आर एम लाना है, तो आप फिर से आएंगे गूगल पे और फिर से सर्च करेंगे यहाँ पे स्प्रिंग ओ आर एम मेवन भी लिखना था, मेवन भी लिखना था, तो आप एक बार इसको मेवन भी लिख दीजिए, मेवन, ठीक है। तो आपको स्प्रिंग ओ आर एम की भी डिपेंडेंसी मिल जाएगी। बट याद रखिएगा जो स्प्रिंग का वर्जन आप यूज़ कर रहे हो वही वाला वर्जन यहाँ से ग्रैब करिए। तो आप यहाँ पे आ जाइए, हम लोग यूज़ कर रहे थे spring MVC 4.3.13, तो यहाँ पे आ जाइए 4.3.13, ठीक है, 4.3.13 ये वाला वर्जन यहाँ से ग्रैब कर लीजिए आप, डिपेंडेंसी कॉपी कर लीजिए सिंपली, और अपने स्प्रिंग वाली spring mvc के नीचे सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। आप डिपेंडेंसीज के टैग के अंदर कहीं भी पेस्ट कर सकते हो, क्योंकि हम लोग डेटाबेस के साथ कांटेक्ट करेंगे तो हमें एक डिपेंडेंसी और चाहिए होगी MySQL connector. तो फिर से हम यहाँ पे आएंगे गूगल पे टाइप करेंगे MySQL connector Maven, Maven, perfect है। और हम लोग क्या करेंगे, सिंपली क्लिक कर लेंगे और इसमें से अपना कोई वर्जन ले लेंगे। हालांकि मैं 5.7 यूज़ कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे 5 का कोई वर्जन लूँगा, 5.14 ले लेता हूँ, 5.148, इसको कॉपी करता हूँ सिंपली और आके अपने फिर से डिपेंडेंसीज के अंदर यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ।
अब सारी डिपेंडेंसीज आपकी आ चुकी हैं, तो आप सिंपली क्या करोगे, अपने प्रोजेक्ट पे राइट क्लिक करोगे, टू डू पे राइट क्लिक करोगे, यहाँ पे एक सिंपली सिंपल सा ऑप्शन मिलेगा मेवन। मेवन में आके आप इसको एक बार अपडेट कर दोगे और ओके कर दोगे, जिससे कि सारी डिपेंडेंसीज अपडेट हो जाए। ठीक है, मतलब मेवन क्या करेगा, सारी डिपेंडेंसीज को डाउनलोड करके आपके प्रोजेक्ट में सिंपली लगा देगा। जब तक ये डाउनलोड कर रहा है तब तक हम लोग कुछ कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं कि कैसे हम लोग को मैपिंग करनी है, कैसे हम लोग को बीन्स डिक्लेयर करने हैं अपने to do dot to do underscore servlet में। ये हमारी एप्लीकेशन कॉन्टेक्स्ट, मतलब कॉन्टेक्स्ट वाली फाइल है, इसी के अंदर हमें बीन्स लगानी है और पूरी कॉन्फ़िगरेशन करनी है। तो कैसे कॉन्फ़िगरेशन करनी है ये चीज़ समझ लेते हैं हम लोग जब तक ये अपडेट कर रहा है। तो इस चीज़ को समझने के लिए मैं आपको समझाऊंगा। देखिए, क्योंकि हमको टू डू स्टोर करना है तो ऑब्वियस सी बात है हमें कुछ ना कुछ मेथड बनाने होंगे सेव और गेट का। तो मैं दो ही ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा हूँ। ठीक है, अब ध्यान से देखिएगा, हमें टू डू बनाने के लिए सबसे पहले मैं एक क्लास बनाऊंगा जिसका नाम होगा to do DAO. To do DAO मतलब to do data access object. इसके अंदर वो सारे मेथड्स होंगे जो डेटा को सेव कर पाएंगे, ला पाएंगे, अपडेट कर पाएंगे। जैसे इसके अंदर मैं मेथड बनाऊंगा सेव, जो टू डू को सेव कर रहा हो। नेक्स्ट इसके अंदर मैं मेथड बनाऊंगा गेट ऑल, जो टू डू को ला रहा हो। इसी तरह आप बहुत सारे मेथड्स बना सकते हो, अपडेट का, डिलीट का। ठीक है, तो वो सारे लिए, वो सब आपके लिए असाइनमेंट रहेगा। अभी फिलहाल मैं आपको सेव और गेट ऑल मेथड बनाऊंगा। सेव का सिंपली काम होगा डेटा को सेव करना, टू डू जो आप पास करोगे उसको सेव कर देना, और गेट ऑल का काम होगा सारे टू डूज को उठा के डेटाबेस से लाना। नेक्स्ट, ये दोनों सेव और गेट ऑल मेथड को चाहिए होगा इसके अंदर, क्योंकि आप कुछ ना कुछ hibernate के फंक्शंस कॉल करोगे और वो hibernate के फंक्शनैलिटीज सेव और गेट और डिलीट और अपडेट करने के लिए इस वाली क्लास को हमें, इस वाली क्लास को चाहिए होगा hibernate टेम्पलेट। Hibernate टेम्पलेट, ये hibernate टेम्पलेट ऐसी क्लास है जिसके पास वो सारे मेथड्स हैं जो हमारी हेल्प करेंगे डेटा को सेव करने के लिए और निकालने के लिए, गेट करने के लिए, अपडेट करने के लिए। दैट मीन्स ये सारे hibernate टेम्पलेट के पास वो सारे फंक्शंस हैं जो डेटा को सेव कर सकते हैं। अगर आपको hibernate याद है तो this class is provide the functionality of session. ठीक है, तो सेशन जैसे हम लोग यूज करते थे, सेशन के पास सेव होता था, वैसे ही इस hibernate टेम्पलेट के पास सेव फंक्शन है जिसकी हेल्प से हम सेव कर पाएंगे या फाइंड ऑल कर पाएंगे या गेट कर पाएंगे। मतलब इसके पास बहुत सारे फंक्शनैलिटीज है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस hibernate टेम्पलेट, hibernate टेम्पलेट का जो ऑब्जेक्ट होगा वो इंजेक्ट कर देंगे इस वाले टू do, to do डाओ के पास, जिससे कि ये टू डू डाओ क्या कर पाए, hibernate टेम्पलेट के ऑब्जेक्ट को यूज करके डेटा को सेव कर पाए और गेट कर पाए। सो ऐसा बोल सकते हैं इसके पास इस क्लास का ऑब्जेक्ट हम लोग इंजेक्ट करेंगे with the help of Spring dependency injection. ठीक है, नेक्स्ट, अब इस hibernate टेम्पलेट के पास कुछ और चीजें होंगी। दैट मीन्स हम लोग को क्या करना पड़ेगा, hibernate टेम्पलेट को हमें प्रोवाइड करना पड़ेगा सेशन फैक्ट्री। सेशन फैक्ट्री इसी के पास तो सारी कॉन्फ़िगरेशन होती थी भाई। सेशन फैक्ट्री अगर आपको याद हो, दैट मीन्स इस सेशन फैक्ट्री का ऑब्जेक्ट इसके पास होगा और इसका ऑब्जेक्ट इसके पास होगा जो यूज हो रहा होगा।
बट ये इंटरफेस है तो इसका ऑब्जेक्ट हम बना नहीं सकते, तो इसीलिए हम लोग इसकी जगह पे इसकी एक इंप्लीमेंटेशन क्लास का ऑब्जेक्ट यूज करेंगे जिसका नाम है लोकल सेशन बीन फैक्ट्री। तो ये बेसिकली इसका नाम बस अलग है, ये क्लास है, हालांकि ये काम वही करेगा सेशन फैक्ट्री का। तो ये एक इंटरफेस है तो इसको यूज नहीं करेंगे, इसकी जगह पे ये इंटरफेस है, इसकी जगह पे हम लोग इसकी एक इंप्लीमेंटेशन क्लास यूज करेंगे लोकल सेशन बीन फैक्ट्री। जब ये बनाएंगे तो इसको हमें अपना डेटा सोर्स देना पड़ेगा। इसको हमें क्या देना पड़ेगा, अपना डेटा सोर्स देना पड़ेगा। What is data source? Data source basically data source के पास चार चीजें होती है। आप कौन सा ड्राइवर क्लास यूज कर रहे हो, यूजर नेम क्या है तो हम लोग रूट दे देंगे, पासवर्ड क्या है रूट दे देंगे अपना, और यूआरएल दे देंगे कहाँ पे डेटा को, कहाँ पे हमारा डेटाबेस लोकेट कर रहा है, मतलब कहाँ पे है, हमारे खुद के सर्वर पे या उस डेटाबेस का यूआरएल दे देंगे। तो बेसिकली इसके पास कॉन्फ़िगरेशन होगा डेटाबेस का, उसको हम लोग बोलते हैं डेटा सोर्स, और इस डेटा सोर्स को हम सिंपली अपने local bean, local session local session factory bean को हम लोग दे देंगे। ठीक है, तो सिंपली और इसको और भी चीज़ दे देंगे, जैसे hibernate की कुछ प्रॉपर्टीज हुई वो दे देंगे, जैसे डायलेक्ट सेट करना हुआ या H B M to D D L dot auto, ये चीज़ सब दे देंगे। तो सिंपली ये क्या करेगा, इसके पास सारी इन्फॉर्मेशन होगी सेशन फैक्ट्री के पास, डेटा सोर्स की सारी इन्फॉर्मेशन होगी कि आपका डेटाबेस है कहाँ, कौन सा यूज़र उसे यूज़ कर रहा है। इसके पास hibernate की प्रॉपर्टीज़ होंगी, साथ ही साथ में कौन कौन सी मैपिंग एनोटेटेड क्लासेस हैं या मैपिंग एक्सएमएल फाइल्स कौन कौन सी, सारी चीज़ें इस लोकल सेशन फैक्ट्री बीन के पास होगी सिंपली। और डेटा सोर्स जो है वो एक इंटरफेस है, तो इसको यूज़ करने के लिए हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे ड्राइवर मैनेजर डेटा सोर्स। तो बेसिकली ये डेटा सोर्स सिर्फ समझने के लिए है, ये स्पेसिफिकेशन टाइप का है और इसकी इंप्लीमेंटेशन क्लास है ड्राइवर मैनेजर डेटा सोर्स। तो सबसे पहले काम होगा सिंपली हम लोग क्या करेंगे, टू डू एप्लीकेशन बना लेंगे। ठीक है, अब ध्यान से देखो, टू डू एप्लीकेशन बना लेंगे, टू do app class बना लेंगे। अब यहाँ से शुरू करेंगे। सबसे पहले हम लोग ड्राइवर मैनेजर बना, ड्राइवर मैनेजर डेटा सोर्स बनाएंगे, मतलब इसका ऑब्जेक्ट बनाएंगे, इसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन रखेंगे, यूआरएल, यूजर नेम, पासवर्ड और ड्राइवर क्लास नेम। उसके पास जब डेटा सोर्स बन जाएगा तो लोकल सेशन बीन फैक्ट्री बनाएंगे और इसका ऑब्जेक्ट हम लोग पास कर देंगे hibernate टेम्पलेट के पास, और इसका ऑब्जेक्ट हम सिंपली पास कर देंगे टू डू के पास। अब ये टू डू डाओ क्या करेगा, इस वाले इस वाले hibernate टेम्पलेट को यूज करेगा और जितनी भी कॉन्फ़िगरेशन आपने की होगी वो सारी कॉन्फ़िगरेशन पहुंच जाएंगी आपकी यहाँ पे, और वो सारी कॉन्फ़िगरेशन को यूज करके आपको आप सेव कर पाओगे अपने अपने डेटा को, टू डू को सेव कर पाओगे, गेट पर कर। हालांकि ये देखने में कठिन लग रहा है, बट अगर आप एक बार इसकी प्रैक्टिस कर लोगे तो बहुत आसान है। ये जो भी चीज़ें हैं वो spring के साथ हैं, ये चीज़ याद रखिएगा, spring के साथ हैं, तो spring के साथ ही ये चीज़ें यूज़ करें। ये वीडियो आपकी spring के साथ ही हेल्प करेगा। तो पहले चलते हैं और बनाते हैं इस वाले इस वाले स्क्रीन का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, सामने रख लीजिएगा, उसी को हम लोग यूज़ करेंगे। चलिए अब हम लोग चलते हैं अपने कोड पे और हम लोग कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। सबसे पहले टू डू ऐप बनाते हैं, उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, ये सारी क्लासेस बीन में बनाते हैं, that means अपने एक्सएमएल फाइल में इसका ऑब्जेक्ट बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ से शुरू करेंगे, इसका ऑब्जेक्ट बनाते हैं, इसका ऑब्जेक्ट बनाते हैं, इसका ऑब्जेक्ट बनाते हैं और सारा काम करते हैं।
तो फ्रेंड्स हम लोग की यहाँ पे डिपेंडेंसीज लग गई है और सारी डिपेंडेंसीज आ गई हैं। स्प्रिंग ORM की, spring MVC की तो पहले से ही थी, हाइबरनेट कोर की डिपेंडेंसीज आ गई, साथ ही साथ में MySQL connected dependency आ गई है। अब हम लोग डेटाबेस, अपने डेटाबेस में चलेंगे यहाँ पे और हम लोग यहाँ पे एक डेटाबेस और नया बनाएंगे। तो हम लोग इन सब चीज़ को इग्नोर करेंगे, राइट क्लिक करेंगे सिंपली यहाँ पे क्रिएट डेटाबेस पे चलेंगे और यहाँ पे हम बनाएंगे to do, to do manager, to do manager एक डेटाबेस नया हम लोग क्रिएट कर लेंगे और इसी डेटाबेस में हम लोग अपनी सारा काम, इसी डेटाबेस में हम लोग सारा काम करेंगे। अभी इसमें फिलहाल तो कोई टेबल, अभी इसमें कोई भी टेबल नहीं है, कोई इशू नहीं है, ये टेबल ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाएंगे। अब हम लोग यहाँ पे आएंगे सिंपली, हम लोग क्या करेंगे सिंपली अपने to do dash servlet dot X M L file में आ जाएंगे। यहाँ पे स्प्रिंग की सारी कॉन्फ़िगरेशन थी, अगर आप देख पाओगे तो यहाँ पे आपने व्यू रिजॉल्वर लगाया था। बहुत लोग मुझसे पूछ रहे थे व्यू रिजॉल्वर क्यों लगाया था। बेसिकली व्यू रिजॉल्वर इसलिए लगाया था जिससे कि आपके व्यूज रिजॉल्व हो सकें। रिजॉल्व हो सके मतलब स्प्रिंग क्या कर पाए, आपके व्यूज जो यूआई वाले पेजेस हैं वो रिजॉल्व कर पाए यहाँ से प्रीफिक्स और सफिक्स की हेल्प से। आ जाते हैं, सबसे पहले ना मैंने आपको बताया था कि आपको बनाना है bean driver manager data source की। तो सिंपली आप यहाँ पे डिक्लेयर करिए ड्राइवर मैनेजर डेटा सोर्स। अब सिंपली मैं स्पेस दे दे के काम करूंगा जिससे कि आप चीज़ें समझ पाओ। तो सिंपली आपको यहाँ पे लगाना, थोड़ा फॉन्ट में बड़ा कर लेता हूँ। सबसे पहला ही बीन बनाना है, बीन और क्लास। क्लास आपको कैसे लेना है मैं बताऊंगा अभी, आप नेम ले लीजिए यहाँ पे और इसको सिंपली बंद कर दीजिए, ठीक है। अभी बताते हैं इसको ऐसा मत बंद करिए क्योंकि इसके अंदर प्रॉपर्टीज भी आपको इंसर्ट करनी है। अब देखिए यहाँ पे, अब आपको नाम आप कुछ भी दे दीजिए, सपोज आपने डेटा सोर्स दे दिया, नाम डेटा सोर्स दे दिया यहाँ पे। यहाँ पे क्लास आपको लाना है ड्राइवर मैनेजर डेटा सोर्स। तो आप इसका पैकेज बहुत ज़्यादा बड़ा है तो या तो आप इंटरनेट पे सर्च कर लो या सिंपली इक्लिप्स का टूल यूज़ करो। आप दबाओगे कंट्रोल शिफ्ट टी तो आप यहाँ पे सर्च कर पाओगे। तो मैं यहाँ पे सर्च करूंगा ड्राइवर मैनेजर डेटा सोर्स, देखोगे कहीं ये रहा driver manager data source. Simply इसको ओपन कर लोगे, ये क्या करेगा आपको क्लास ओपन कर देगा। तो ये क्लास नेम है, ऊपर जाओगे तो आपको पैकेज का नाम मिल जाएगा। सिंपली इस पैकेज को हम कॉपी करेंगे और अपने टू do servlet में यहाँ पे लाके पेस्ट करेंगे। तो ये तो पैकेज का नाम हो गया। फिर डॉट लगाने के बाद आपको क्लास का नाम लाना है। तो सिंपली आप नीचे आओगे और यहाँ पे अपने क्लास का नाम सिंपली कॉपी कर लोगे और यहाँ पे आके पेस्ट कर दोगे, सेव कर दोगे। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं। बेसिकली डेटा सोर्स को आपको चार प्रॉपर्टीज देनी होती हैं। एक ड्राइवर क्लास का नाम है, एक यूआरएल है, यूजर नेम है, पासवर्ड है। ये प्रॉपर्टीज आप नीचे से देख भी सकते हो। यहाँ पे एक यूआरएल है, यूजर नेम है, पासवर्ड है, तीन यहाँ से मिल जाएंगी आपको। और यहाँ पे ड्राइवर क्लास नेम है एक प्रॉपर्टी, ये देखिए ड्राइवर क्लास नेम। तो आप सिंपली आओगे, चार फील्ड बनाओगे यहाँ पे। तो एक प्रॉपर्टी बना देते हैं हम लोग जिसका नाम है ड्राइवर, ड्राइवर क्लास नेम, और यहीं पे आप वैल्यू यूज कर लो, वैल्यू, और वैल्यू क्योंकि हम लोग MySQL का MySQL database use कर रहे हैं तो हम लिखेंगे com dot MySQL dot J D B C dot driver. अगर आप नया वाला यूज कर रहे हो तो यहाँ पे आपको सी जे भी लगाना होगा, ये चीज़ याद रखिएगा। लेटेस्ट वर्जन में शायद डेटाबेस का ड्राइवर नाम चेंज हो चुका है, तो आप इसको देख लोगे नेट से, ठीक है। हालांकि एक बार इसको ट्राई करना चल जाएगा मोस्टली। नेक्स्ट दूसरी प्रॉपर्टी हम लोग लगाएंगे। दूसरी प्रॉपर्टी था यूआरएल, डेटाबेस कहाँ पे आपका लोके एग्जिस्ट कर रहा है, तो हम कहेंगे मेरा डेटाबेस है। सबसे पहले आपको प्रोटोकॉल लिखना है, तो आप लिखोगे जेडीबीसी, फिर सब प्रोटोकॉल, और फिर आपको यहाँ पे लिखना है कि भैया डेटाबेस किस सर्वर पे चल रहा है, तो हम लोग लिखेंगे लोकल होस्ट पे चल रहा है, कोलन लगा के पोर्ट नंबर लिख देंगे स्लैश, और हम लोग देंगे टू डू मैनेजर, ये आपके डेटाबेस का नाम है, परफेक्ट है। और आप क्या करोगे यहाँ सिंपली यहीं पे अपनी प्रॉपर्टी क्लोज कर दोगे, तो दो प्रॉपर्टीज हो गई। इसी तरह आप एक और प्रॉपर्टी लगाइए यूजर नेम के लिए, तो हम लिखेंगे यूजर नेम, और यूजर नेम में सिंपली आपको अपने MySQL का यूजर नेम देना है, तो मैं यूज़ कर रहा हूँ रूट, इसको भी आप बंद कर दीजिए यहीं पे, और एक प्रॉपर्टी और लगाइए पासवर्ड के लिए, तो बस वेट कर लेते हैं। यहाँ पे हम लोग एक प्रॉपर्टी और यूज़ करते हैं, प्रॉप्स नहीं प्रॉपर्टी, ठीक है। और नेम में हम लोग देंगे पासवर्ड, पासवर्ड वैल्यू, वैल्यू में हम लोग हमारे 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 डेटाबेस का पासवर्ड है रूट, तो हम लोग यहाँ पे रूट लिखेंगे, परफेक्ट है। अब इसको फॉर्मेट कर लेंगे हम लोग और देखेंगे यहाँ पे हम लोगों ने इसको बंद नहीं किया, अब सारी चीज़ें प्रॉपर वर्क करेंगी। कुछ एरर और ये दे रहा है, देखते हैं क्या एरर दे रहा है, ठीक है। तो आप सेव करोगे, थोड़ा सा टाइम लेगा और ये सही कर देगा। तो अब आप ऐसा समझोगे कि हमने स्प्रिंग को बता दिया है कि एक आप ऑब्जेक्ट बना लेना इस क्लास का, ये सारी प्रॉपर्टीज इन सारी वैल्यूज से फिल कर देना, और इसका नाम है डेटा सोर्स। तो अब हम लोग जब भी इसके नीचे इस वाली क्लास को यूज करना होगा तो हम लोग इस नाम से यूज करेंगे डेटा सोर्स से, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम लोग का डेटा सोर्स बन बन चुका है। अगर आप उस डायग्राम में देखोगे जो मैंने समझाया था, तो डेटा सोर्स को हमें देना होता है बेसिकली हम लोग डेटा सोर्स को प्रोवाइड करेंगे लोकल बीन सेशन फैक्ट्री, मतलब हम लोग सेशन फैक्ट्री का ऑब्जेक्ट बनाएंगे। तो हम लोग सिंपली बीन से बोलेंगे भैया मुझे एक बीन चाहिए जिसकी क्लास होगी कुछ, अभी मैं बताऊंगा, और इसका नाम होगा, नेम होगा session factory, session factory. Properties भी मैं सेट करूंगा। अब देखिए इसका क्लास का नाम है, क्योंकि ये एक सेशन फैक्ट्री है तो सेशन फैक्ट्री एक इंटरफेस है। अगर आप देखना चाहो तो सेशन फैक्ट्री इंटरफेस है, आप कंट्रोल शिफ्ट टी से देख भी सकते हो। यहाँ पे सेशन लिखो, सेशन फैक्ट्री, सेशन फैक्ट्री अगर आप देखोगे यहाँ पे तो ये एक इंटरफेस है, और इंटरफेस का ऑब्जेक्ट हम लोग नहीं बना सकते, तो इसीलिए ऑब्जेक्ट स्प्रिंग का कंटेनर भी नहीं बना सकता है, ठीक है। तो हम लोग इसकी कोई इंप्लीमेंटेशन क्लास देंगे जो कि है लोकल सेशन फैक्ट्री बीन। तो हम लोग फिर से यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट टी दबाएंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे local local session फैक्ट्री फैक्ट्री बीन, देखो इतने सारे आ रहे हैं। अब आपको यहाँ से वो क्लास चूज करनी है जो वर्जन आप यूज कर रहे हो। तो हम लोग hibernate 5 यूज कर रहे हैं तो हम ये चूज करेंगे। अगर आप 4 यूज कर रहे हो तो ऊपर वाला चूज करोगे। तो 5 पे मैं क्लिक कर दूंगा और सिंपली यहाँ पे सबसे पहले पैकेज उठाऊंगा यहाँ से। आप लोग भाई पैकेज उठा लीजिए और यहाँ पे आ जाइए अपने टू do servlet में और यहाँ पे सबसे पहले पैकेज सेव करिए, पेस्ट करिए। उसके बाद आके अपने क्लास का नाम पेस्ट करिए। तो सिंपली हम लोग क्लास का नाम यहाँ पे कॉपी कर लेंगे, इसको कॉपी कर लेते हैं और आके फिर से हम लोग अपने इसके बाद पेस्ट कर देते हैं। परफेक्ट है। तो आप देखोगे यहाँ पे क्लास बन गया और नाम मैंने दे दिया। अब इसकी भी कुछ प्रॉपर्टीज हैं। सबसे पहले हमें इस डेटा सोर्स का ऑब्जेक्ट, अभी हम लोग ने डायग्राम में देखा था, इस डेटा को, इस डेटा सोर्स को उठा के हमें इसको देना है। तो हम लोग यहाँ पे सिंपली प्रॉपर्टीज को यूज करेंगे। इसके पास, इस वाले क्लास के पास प्रॉपर्टी है डेटा सोर्स की। अगर आप यहाँ पे आके देखोगे तो ये देखो डेटा सोर्स। तो हम लोग यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे प्रॉपर्टी नेम में हम लोग दे देंगे डेटा सोर्स, डेटा सोर्स और वैल्यू में, वैल्यू नहीं, यहाँ पे रेफ। जब भी क्लास का ऑब्जेक्ट पास करोगे तो आप वैल्यू नहीं रेफ यूज करोगे, और रेफ मतलब हमें इसका रेफरेंस पास करना है, ये नाम यहाँ पे पास करना है, तो हम लोग ये नाम यहाँ पे सिंपली पास कर देंगे और इस प्रॉपर्टी को बंद कर देंगे। तो हम लोगों ने अपना डेटा सोर्स प्रोवाइड कर दिया है लोकल बीन सेशन फैक्ट्री को, डेटाबेस प्रोवाइड कर दिया। अगर आपको कुछ प्रॉपर्टीज hibernate की भी प्रोवाइड करनी है तो आप क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो यहाँ पे और दूसरी प्रॉपर्टीज, जैसे सिंपली इसके पास एक प्रॉपर्टी है hibernate प्रॉपर्टीज। आप यहाँ पे आओगे, जैसे आपका आपने डेटा सोर्स सेट किया है वैसे ही अगर आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको कहीं मिल जाएगी hibernate प्रॉपर्टीज। देखे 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 ये रही, ठीक है। तो ये है एक प्रॉपर्टी क्लास। तो हम लोग यहाँ पे आएंगे अपने उसमें और यहाँ पे हम लोग लगाएंगे प्रॉपर्टी और हम लोग यहाँ पे लिखेंगे hibernate प्रॉपर्टीज, hibernate प्रॉपर्टीज। और मुझे यहाँ प्रॉपर्टीज क्लास का ऑब्जेक्ट पास करना है तो आप लिखोगे प्रॉप्स। प्रॉप्स में एक एक प्रॉपर्टी आप दे सकते हो with the help of prop. Prop तो की जो होगी वो आप वैसे लिखोगे जैसे आप पहले लिखते थे hibernate dot dialect, dialect, hibernate dot dialect. और ये आप जाके hibernate कॉन्फ़िगरेशन फाइल से देख सकते हो जो जो प्रॉपर्टीज यूज करनी है। तो आप याद करो, अगर आप डायलेक्ट में लिखते थे तो आप लिखते थे O R G dot hibernate dot dialect dot MySQL dialect, ऐसे O R G dot hibernate dot dialect dot my S my S Q L five dialect, ऐसा करके लिखते थे। मेरा 5.7 है तो मैं 5.7 भी लिख सकता हूँ, या आप अपने अकॉर्डिंग डायलेक्ट लिख सकते हो। इस क्लास को आप सर्च भी कर सकते हो, यहाँ से मैं दिखाता हूँ आप क्या कर सकते हो। इस क्लास को जैसे बाकी सर्च कर रहे हो, कंट्रोल शिफ्ट टी और यहाँ पे लिख सकते हो my S Q, my S Q L, देखो my S Q L five five dialect, my S Q L five seven dialect. तो आप मैं ये वाला चूज़ करूँगा 5 7 डायलेक्ट, और इसका सबसे पहले मैं पैकेज कॉपी करूँगा, लाऊंगा यहाँ पे और पेस्ट करूँगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इस क्लास का नाम कॉपी कर लेंगे, लाएंगे यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो ये एक ट्रिक है जो मैं आपको बता रहा हूँ कैसे आप करोगे, क्योंकि पैकेज किसी को नहीं याद रहता है। तो आपका डायलॉग सेट हो गया। इसी तरह अगर आपको, जैसे मुझे टेबल्स खुद से क्रिएट करनी है और नहीं ऑटोमेटिक क्रिएट करनी है, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा हाइबर hibernate dot H B M two D D L dot auto और इसको मैं क्या कर दूंगा, ट्रू कर दूंगा। तो ये चीज़ याद रखिएगा, hibernate dot H B M two D D L dot auto. यहाँ पे hibernate डॉट लगाना ज़रूरी है। hibernate कॉन्फ़िगरेशन में हम लोग इसको भी यूज़ करते थे तब भी चल जाता था, hibernate कॉन्फ़िगरेशन में आप पूरा लिख दोगे तब भी चल जाएगा, बट यहाँ पे आप hibernate डॉट जरूर लिखिएगा, प्रॉपर्टी का नाम पूरा लिखिएगा। वहाँ पे हम लोग शॉर्टकट भी लिख देते तब भी चल जाता था, ठीक है। उसके बाद जैसे आपको एसक्यूएल भी शो करना है तो आप यहाँ पे की में hibernate dot show underscore S Q L लिख दोगे तो hibernate एसक्यूएल शो भी शो भी कर देगा जो भी क्वेरी चलाएगा। इस तरह फॉर्मेट कर सकते हो, जितनी भी प्रॉपर्टी आपको यूज़ करनी है इसी प्रॉप्स के अंदर आप पास करोगे। तो ये जो सेशन फैक्ट्री को उसको मैंने दो चीज़ दे दी। अब आपको एंटिटी भी देनी है तो आप क्या करोगे, इस प्रॉपर्टी इस प्रॉपर्टी के बाद आ जाओगे और यहाँ पे एक प्रॉपर्टी और यूज़ करोगे, प्रॉपर्टी यूज़ करोगे, प्रॉपर्टी का नाम किसी को भी याद नहीं रहता, सिंपली आप आ जाओगे लोकल बीन सेशन फैक्ट्री के पास। तो आपने दो चीज़ें सेट की हैं, एक डेटा सोर्स सेट किया है, एक hibernate प्रॉपर्टी सेट किया। अब देखिए अगर मेरे पास क्लास है, मतलब एनोटेशन मैंने मैपिंग करने के लिए यूज़ किया है, तो मैं यहाँ क्या करूँगा, एनोटेटेड क्लास यूज़ करूँगा। तो इसको कॉपी कर लूँगा, इस प्रॉपर्टी को सेट करूँगा, आ जाऊँगा अपने टू do में और यहाँ पे यूज़ करूँगा एनोटेटेड क्लास, ठीक है, एनोटेटेड क्लास। अब मुझे क्योंकि ये एक लिस्ट है तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा लिस्ट और मैं कई सारे एनोटेटेड क्लास यहाँ पे पास कर सकता हूँ। तो सिंपली मैं अपनी एक ही क्लास है मेरे पास एनोटेटेड क्लास, जिस जो मैं बनाऊंगा एंटिटी को, इसी इसी वाली क्लास को टू do को मैं यहाँ पे लगाऊंगा एंटिटी। अभी इसको कॉन्फ़िगर करेंगे, एंटिटी लगाऊंगा, देखिए एंटिटी लगाऊंगा, साथ ही साथ में अभी इसकी आईडी वगैरह भी दे देंगे, तो इसको बाद में कॉन्फ़िगर कॉन्फ़िगर करते हैं। सबसे पहले इसका पैकेज कॉपी करते हैं और आ जाता है अपने to do servlet dot X M L file में, और वैल्यू में सबसे पहले लिखते हैं पैकेज का नाम और फिर अपने क्लास का नाम, टू do class का नाम। एक बार क्लास का नाम चेक कर लीजिए, टू do class का नाम परफेक्ट है। अगर आपके पास बहुत सारे क्लासेस हैं तो आप क्या कर सकते हो, सारे क्लासेस का रेफरेंस यहाँ पे दे सकते हो, but fully qualified class name लिखना है। एक वैल्यू हो गई, दो वैल्यू, तीन वैल्यू, इस तरह से आप क्या करोगे, एनोटेशन एनोटेटेड क्लास को ऐड करोगे। अगर आपके पास मैपिंग फाइल होती तो आप क्या कर देते, आप यूज कर देते यहाँ पे मैपिंग रिसोर्स, और मैपिंग रिसोर्स के अंदर सारी मैपिंग फाइल पास करते। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे बनाना है सेशन फैक्ट्री। तो ये बेसिकली आपकी सेशन फैक्ट्री हो गई जो कि इस वेरिएबल में रखी है, और ये बीन यहाँ पे खत्म हुआ है। नेक्स्ट चीज, अब हमें क्या बनाना है, अब hibernate टेम्पलेट बनाना है। That means सबसे नीचे डेटा सोर्स बनाया, अगर आप डायग्राम चेक करोगे, फिर मैंने local bean session local session local session factory bean बनाया। अब हम लोग क्या करेंगे, hibernate टेम्पलेट बनाएंगे और इस सेशन बीन को पास करेंगे। तो आ जाते हैं यहाँ पे, देखिए हम लोग लिखेंगे बीन बीन, और बीन में फिर से हम लोग लिखेंगे क्लास, क्लास अभी देते हैं, नेम लिख देंगे, नेम में लिख देंगे ये है हमारा hibernate टेम्पलेट, ये है हमारा hibernate टेम्पलेट। यहाँ पे आ जाते हैं और फिर से हम लोग कंट्रोल शिफ्ट टी दबाएंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे hibernate टेम्पलेट, hibernate टेम्पलेट, और हम लोग फाइव वाला यूज़ करेंगे। और हम लोग सिंपली आके यहाँ से पैकेज सबसे पहले कॉपी करेंगे, पैकेज सबसे पहले कॉपी करेंगे, टू do servlet में आएंगे, इसको पेस्ट करेंगे और डॉट लगाएंगे। फिर से यहाँ पे आके और हम लोग सिंपली इस hibernate टेम्पलेट को यहाँ से उठा लेंगे और हम लोग यहाँ पेस्ट कर देंगे। अब इसकी भी प्रॉपर्टीज है, सेशन फैक्ट्री मुझे इसको पास करना है, तो आप देखोगे hibernate टेम्पलेट के पास एक प्रॉपर्टी है सेशन फैक्ट्री की। नीचे आ जाते हैं तो ये देखिए सेशन फैक्ट्री, इसी प्रॉपर्टी को हम सेट करेंगे। देखिए कैसे, जैसे बाकियों का कराया वैसे इसका भी करेंगे। प्रॉपर्टी नाम, नाम दे देंगे सेशन फैक्ट्री, और इसकी वैल्यू जो है, क्योंकि हम लोग का एक ऑब्जेक्ट है तो हम लोग इस सेशन फैक्ट्री को यहाँ पास कर देंगे। तो बेसिकली हुआ क्या है, ये चैनिंग है, अगर आप समझ जाओगे तो कंफ्यूज नहीं होगे। सबसे पहले मैंने डेटा सोर्स बनाया है और उसको रख दिया है डेटा सोर्स में। फिर मैंने लोकल सेशन फैक्ट्री बीन बनाया है और डेटा सोर्स को यहाँ पास कर दिया। कुछ प्रॉपर्टीज hibernate के सेट किए हैं, एनोटेटेड क्लासेस सेट किए हैं। फिर मैंने hibernate टेम्पलेट का ऑब्जेक्ट बनाया है और सेशन फैक्ट्री को यहाँ पास कर दिया। अब हम लोग इस सेशन फैक्ट्री को ले जाएंगे अपने, अपने टू do डाओ में। तो टू do डाओ को क्रिएट कर लेते हैं, टू do डाओ को क्रिएट कर लेते हैं। तो हम लोग सिंपली अपने जावा रिसोर्स इस पर राइट क्लिक करेंगे, एक नई क्लास बनाएंगे, न्यू क्लास, क्लास का नाम दे देंगे to do DAO, to do DAO, और इसको एक पैकेज में रखेंगे com dot com dot DAO में रख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो स्पेलिंग मुझे लग रहा है गलत हो गई, नहीं ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए ध्यान से, हम लोग यहाँ एक वेरिएबल ले लेंगे hibernate टेम्पलेट, hibernate टेम्पलेट, और यहाँ पे hibernate टेम्पलेट। अभी आप क्या करिए, क्योंकि आपने, आप लोगों ने spring सीखा नहीं है, तो मैं आपसे रिकमेंड करूंगा सबसे पहले इसको तो आप hibernate फाइव वाला लीजिए, ठीक है। मैं रिकमेंड करूंगा ये जो hibernate टेम्पलेट है, यहाँ पे आपने जो वेरिएबल लिया है और आपने यहाँ पे जो वेरिएबल लिया है hibernate टेम्पलेट का नाम, उसको सेम रखिएगा, क्योंकि ऑटो वायरिंग करने में हेल्प होगा। क्योंकि इसका जो ऑब्जेक्ट है वो हमें उठा के इसमें ले जाना है, तो इसको ले जाने के लिए आप सिंपली यहाँ पे एक वर्ड लिख सकते हो ऑटो वायर। जैसे आप ऑटो वायर लिख दोगे ना, यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट बना हुआ है, यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट आपने बनाया था, ये वाला ऑब्जेक्ट जिसके पास सेशन फैक्ट्री था, ये ऑब्जेक्ट ऑटोमेटिक यहाँ पे चला जाएगा, ठीक है। ये चीज़ याद रखिएगा। अगर आपने नाम सेम नहीं रखा तो हो सकता है गलत हो जाए, तो आपको क्वालिफाई, क्वाली, क्वालिफायर वगैरह लगाना पड़े यहाँ पे, ठीक है। बट आप अभी सेम रखिएगा, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे वो दोनों मेथड बना सकते हो सेव का, तो बना लेते हैं पब्लिक इंट सेव, और इसको दे देते हैं टू do अपना, तो ये क्या करेगा, इसको सेव भी कर देगा। और इसको हम लोग क्या करते हैं, इंपोर्ट कर लेते हैं, तो इंपोर्ट कर लेते हैं। और हम लोग सिंपली क्या करते हैं, hibernate टेम्पलेट के पास कुछ ना कुछ मेथड होगा सेव करने के लिए, तो hibernate टेम्पलेट डॉट सेव और अपना टी पास कर देते हैं। ये मुझे रिटर्न कर देगा इंटीजर, ये सीरियलाइजेबल रिटर्न करेगा, बट इसको हम लोग टाइप कास्ट कर लेंगे इंटीजर में आई में, ठीक है। तो बेसिकली ये रिटर्न कर देगा। अब टाइप कास्ट करने के लिए सिंपली कंट्रोल वन दबाइए, एंटर कर दीजिए, ठीक है। और इसी को हम लोग यहाँ से रिटर्न कर देंगे नंबर ऑफ रोज अफेक्टेड या एडेड, ठीक है। तो ये बेसिकली इतना काम करना पड़ा आपने डेटाबेस में आपको सेव करने। इस तरह गेट करने के लिए एक, क्ला, एक क्लास और बनाएंगे पब्लिक, जो कि रिटर्न कर रहा होगा list, list of to dos, list of to dos, और यहाँ पे हम बना देंगे गेट ऑल, गेट ऑल। और सिंपली आप देखिए यहाँ पे अगर मैं <clears throat> अगर मैं this dot hibernate dot get call करूँ तो आप देखोगे बहुत सारे क्लासेस हैं। अगर फाइंड लोड ऑल कॉल करूँ, देखें लोड, ठीक है, तो यहाँ पे एक लोड ऑल है। आपको बताना है किस क्लास के ऑब्जेक्ट चाहिए, तो मैं कहूँगा टू डू डॉट क्लास मुझे चाहिए, परफेक्ट। इसको एक सिंपली वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं। तो कंट्रोल यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल वन पे क्लिक करेंगे, assign statement to local variable, यहाँ दे देंगे टू डूज, परफेक्ट है। अब इसको रिटर्न कर देंगे सिंपली यहाँ से return to dos, that's it. दो मेथड बन गया हमारा, और दोनों मेथड एक सेव कर रहा होगा और एक टू डू को गेट कर रहा होगा। इतना काम करना था, ठीक है। अब इस वाले क्लास को मार्क करने के लिए बीन आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, कंपोनेंट यूज़ कर सकते हो, कंपोनेंट, जिससे कि ये बीन मार्क हो जाएगा। आपको यहाँ पे डिक्लेयर नहीं करना पड़ेगा, नीचे यहाँ पे नहीं डिक्लेयर करना पड़ेगा, दैट्स इट. अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इस क्लास के दोनों मेथड्स को अपने कंट्रोलर में यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। दोनों मेथड्स को कैसे यूज़ करेंगे, उससे पहले यहाँ पे आते हैं और हम लोग क्या करते हैं, इसको थोड़ा बनाते हैं। एक टाइटल हो गया, कंटेंट हो गया, डेट हो गया, तो एक को आईडी ले लेते हैं, आईडी बना देते हैं। तो हम लोग लेंगे यहाँ पे इंटीजर आईडी या प्राइवेट इंटीजर आईडी ले लेते हैं, प्राइवेट इंटीजर आईडी, आईडी एक हो जाएगा टू डू की आईडी, तो ऐसा लेते हैं टू डू आईडी, परफेक्ट है। और हम लोग आईडी एनोटेशन यूज़ कर लेते हैं, आईडी एनोटेशन। इसको ऑटो इंक्रीमेंट करने के लिए हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे generated type, sorry generated value, और यहाँ पे हम लोग लेंगे स्ट्रेटजी। स्ट्रेटजी में मैं आइडेंटिटी यूज़ करूँगा, ठीक है। तो ये हमारे माई एसक्यूएल में ये ऑटो इंक्रीमेंट कर देगा आइडेंटिटी, तो आईडी अपने आप बढ़ती जाएगी, टाइटल कंटेंट डेट हम लोग दे देंगे, परफेक्ट है। अब हम लोग अपने टू डू को अपने होम कंट्रोल में यूज़ कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे सिंपली जैसे आपने कॉन्टेक्स्ट को ऑटो वायर किया ना, वैसे हम लोग यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेंगे टू डू डाओ का, टू डू डाओ का। और याद रखिएगा जो आपने टू डू डाओ यहाँ पे यूज़ किया, टू डू डाओ, उसको आप एज अ कैमल केस ही यूज़ करिएगा, ऐसे to do DAO, to do DAO, और फिर से आप इसको ऑटो वायर लगा दीजिए, जिससे कि स्प्रिंग क्या करेगा, स्प्रिंग इसका ऑब्जेक्ट बनाएगा और ऑब्जेक्ट बनाने के बाद यहाँ पे डाल देगा। हम लोग इसको डायरेक्ट यूज़ कर पाएंगे। तो सबसे पहले सेव करते हैं। सेव करने के लिए अब आपको यहाँ पे एट्रीब्यूट, अब आपको क्या करना है, सेव करने के लिए कॉन्टेक्स्ट में ऐड नहीं करना है, ये चीज़ नहीं करनी है, ये चीज़ नहीं करनी है, इसको हटा देते हैं। सेव करने के लिए सिंपली आपको यूज़ करना है this dot to do DAO dot सेव और अपना टू डू पास कर देना है, दैट्स इट. ये जाएगा डेटाबेस में सेव हो जाएगा, आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। अगर आपको गेट करना है, ठीक है, अगर आपको गेट करना है तो आप क्या करोगे, सिंपली ध्यान से देखोगे, ये रहा, ये होम पेज पे दिखाना है, तो सिंपली आप कॉन्टेक्ट से गेट कर रहे थे, आप कॉन्टेक्ट से गेट नहीं करना। अब आप क्या करोगे, this dot to do dot get all, get all करोगे, आपका ऑल कॉल हो जाएगा। तो मुझे लगता है आप चीज़ें समझ में आ गई होंगी कैसे काम हो रहा होगा। एक बार मैं क्या करता हूँ, इस प्रोजेक्ट को रन करता हूँ, अगर कुछ एरर्स आएंगे तो उसको हम लोग सॉल्व करेंगे, अदरवाइज हम लोग देखेंगे कैसे काम हो रहा है। एक बार मैं फिर से आपको समझा दूंगा पूरी वर्किंग। तो हम लोग क्या करते हैं, अपने टू डू एप्लीकेशन पर राइट क्लिक करते हैं और simply run as on server करते हैं और नेक्स्ट करते हैं, फिनिश कर देते हैं और हम लोग रिस्टार्ट कर लेंगे अपना एप्लीकेशन। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा चीज़ों को करने में, ठीक है। तो देखो कॉन्टेक्स्ट स्टार्ट हो गया, अभी स्टार्ट कर रहा है, थोड़ा सा टाइम ले रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसने कुछ एरर दे दिया और यहाँ पे देखोगे तो कुछ एरर दिया है। देखो ये देखते हैं क्या कह रहा है, ठीक है, ये देखते हैं क्या कह रहा है। ध्यान से देखिए, यहाँ पे ये कुछ कह रहा है, तो कह रहा है no such bean, no such qualifying bean found to do available, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा आपको करना क्या है, यहाँ पे एक कॉन्फ़िगरेशन और लगानी है, ठीक है, क्योंकि हमें पैकेज स्कैनिंग लगानी है। देखो सारे फोल्डर हमारे स्टार्ट हो रहे हैं com dot C T R L से, कॉम डॉट डाओ से, कॉम डॉट, तो हम लोग आ जाएंगे अपने टू डू सर्वलेट में और यहाँ पे आपने जो लगाया था ना, यहाँ पे देखिए बेस कंपोनेंट, तो हम लोग सिर्फ स्कैन कर रहे हैं कंट्रोलर को, बट हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कॉम को स्कैन करेंगे, जिससे कि इस पैकेज साथ ही साथ इसके सारे सब पैकेज भी क्या हो जाएं, स्कैन हो जाएं। तो हमारा स्कैनिंग में कॉम डॉट डाओ भी आ जाएगा, कॉम डॉट कंट्रोलर भी आ जाएगा, ठीक है। अब जरा एक बार हम फिर से क्या करते हैं, अपने प्रोजेक्ट को रीरन करते हैं, ठीक है, रीरन करते हैं। तो हम लोग करेंगे रीरन सर्वर और फिनिश कर देंगे। अभी एक ट्रांजैक्शन मैनेजमेंट की भी थोड़ा सा एरर आएगी, इसको भी हम लोग सॉल्व करेंगे। सबसे पहले इतना देखते हैं हम लोग। तो अभी तक तो सारी चीज़ें ठीक चल रही हैं, ठीक है। यहाँ पे इसने फिर से एरर दिया, देखते हैं क्या एरर दिया है, ठीक है। कह रहा है इस बार दूसरे एरर आ रही है, कह रहा है हाइबरनेट एच बी एम, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों ने गलती क्या की है, इसको बंद करते हैं, फिर मैं बताता हूँ। आप यहाँ पे आओगे और यहाँ पे ट्रू नहीं होता, यहाँ पे हम लोग को देना है अपडेट। तो ये हल्की सी मिस्टेक थी, आप ध्यान से इस चीज़ को ध्यान से देखोगे, ये सारी चीज़ें फिल करोगे। ऑब्वियसली बात है कॉन्फ़िगरेशन बहुत ज़्यादा है, बट अगर आप इसको चीज़ें समझोगे तो चीज़ें समझ जाओगे, कर लोगे। फिर से मैं रन कर रहा हूँ अपने प्रोजेक्ट को और देखेंगे एरर नहीं आएगी। फिर मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा, ट्रांजैक्शन कैसे मैनेज करेंगे हम लोग, ठीक है। तो बस हम लोग देखते हैं, देखते हैं।
तो फिलहाल तो हाँ, फिलहाल तो देखिए अभी तक सब कुछ ठीक चला है और इसने क्या किया, हमारे प्रोजेक्ट का होम पेज भी ऑन कर दिया। तो अभी तक कॉन्फ़िगरेशन सब कुछ ठीक गई है। और अगर आप देखो तो टेबल भी क्रिएट हो गई है, इसने टेबल भी क्रिएट कर दिया हमारे। यहाँ पे आके हम लोग क्या करते हैं, अपने डेटाबेस में चेक करते हैं और देखो टू डू नाम से टेबल बन गई। अगर आप टेबल को ओपन करोगे तो टेबल में कुछ है नहीं फिलहाल, ठीक है, टेबल में कुछ है नहीं, लेकिन फिर भी टेबल बन गई है। अब हम लोग अगर सेव करते हैं तो यहाँ पे एक एरर आएगी, मैं आपको दिखाता हूँ। अगर हम लोग डेटा ऐड टू डू में जाते हैं और यहाँ पे लिखते हैं this is first to do और यहाँ लिखते हैं this is content of first to do, और मैं क्या करता हूँ ऐड करता हूँ, तो आप देखोगे एरर आएगी यहाँ पे, ठीक है। एरर ये कह रही है write operation not allowed read only mode. इसका मतलब अभी कहीं ना कहीं रीड ओनली मोड लगा हुआ है और हम लोग को उसको राइट करना है। देखो मार्क करना है ट्रांजैक्शन डेफिनेशन। तो बेसिकली जो ट्रांजैक्शन, याद करो जो हम लोग क्या करते थे, hibernate में कुछ सेव करना होता है तो ट्रांजैक्शन ओपन करते थे। तो हम लोग यहाँ पे स्प्रिंग की हेल्प लेंगे ट्रांजैक्शन को मैनेज करने के लिए। देखते हैं कैसे स्प्रिंग की हम लोग हेल्प लेंगे। यहाँ पे एक बीन आपको और डिक्लेयर करनी होगी ट्रांजैक्शन को मैनेज करने के लिए, तो हम लिखेंगे बीन, और बीन में जो क्लास होगा उसका नाम होगा हाइबरनेट ट्रांजैक्शन मैनेजर, ठीक है। तो आप इसका नाम दे दीजिए कुछ, तो हम लोग नाम दे देते हैं ट्रांजैक्शन मैनेजर, ठीक है, नाम दे देते हैं transaction manager, transaction transaction manager manager, ठीक है। और ये लेगा, अभी मैं क्लास का नाम दे रहा हूँ, ये लेगा एक प्रॉपर्टी इसके पास है, सेशन फैक्ट्री लेगा बेसिकली। तो हम इसके पास प्रॉपर्टी सेट करेंगे सेशन फैक्ट्री, और उसका जो हमारा जो वेरिएबल था सेशन फैक्ट्री का वो भी था session factory, session factory simply. इसका क्लास होगा हाइबरनेट ट्रांजैक्शन मैनेजर। तो हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट टी और यहाँ फिर से सर्च करेंगे hibernate transaction manager, hibernate hibernate transaction manager, और हम लोग फाइव वाला उठाएंगे, ठीक है, फाइव वाला उठाएंगे क्योंकि हम लोग हाइबरनेट फाइव यूज़ कर रहे हैं। ये चीज़ यहाँ से कॉपी मारेंगे, आ जाएंगे अपने टू डू सर्वलेट के अंदर, पेस्ट मारेंगे, डॉट लगाएंगे, फिर से हम लोग आ जाएंगे, इसका नाम उठाएंगे और नाम भी कॉपी करेंगे और अपने यहाँ पे आएंगे, सिंपली पेस्ट करेंगे। अब इसको इनेबल करने के लिए हमें यहाँ पे, हमें ऊपर चल के और यहाँ पे एक टैग और लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे लगाना पड़ेगा जिससे कि हम लोग अपने एनोटेशन से ट्रांजैक्शन को मैनेज कर पाएँ। तो हम लोग यहाँ यूज़ करेंगे T X, T X, T X. तो हमें नेम स्पेस भी ऊपर डिक्लेयर करना पड़ेगा। तो आप देखो जुगाड़ देखो, ये कॉन्टेक्स्ट वाला आप क्या करोगे, सिंपली यहाँ से कॉपी कर लोगे, कॉन्टेक्स्ट वाला, और कॉन्टेक्स्ट के नीचे ही पेस्ट कर दोगे। और ये जो कॉन्टेक्स्ट है उसको आप कर दोगे टी एक्स, उसको आप कर दोगे टी एक्स, और यहाँ भी इसको भी आप कर दोगे टी एक्स, परफेक्ट है। और लास्ट में दो लाइनें कॉन्टेक्स्ट वाली फिर से कॉपी कर लोगे और नीचे आके फिर से इसको पेस्ट कर दोगे, और यहाँ पे भी आप क्या कर दोगे, टी एक्स कर दो और कॉन्टेक्स्ट की जगह भी टी एक्स कर दो, और यहाँ भी कॉन्टेक्स्ट की जगह आप क्या कर दो, टी एक्स कर दो। और अब आप टी एक्स कोलन जैसे लगाओगे तो आपके पास कुछ दिख जाएगा। तो मैं यहाँ पे एनोटेशन, एनोटेशन ड्रिवन लिख दूंगा, जिससे कि अब हम लोग एनोटेशन की हेल्प से ट्रांजैक्शन को मैनेज कर पाएंगे। तो हम लोग आएंगे अपने टू डू डाओ में, और यहाँ पे जहाँ पे हम लोग ने सेव यूज़ किया है यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे ट्रांजैक्शनल, ट्रांजैक्शनल, दैट्स इट. अब ये क्या होगा, जब भी आपको सेव करना है तो आपको ट्रांजैक्शन मैनेजमेंट करना होगा। और कैसे करोगे, आप ट्रांजैक्शनल लिख दोगे, ऑटोमेटिक जो ट्रांजैक्शन मैनेजमेंट वाली क्लास थी वो आपके ट्रांजैक्शन मैनेज कर लेगी। कौन सी क्लास थी भाई, आपकी ट्रांजैक्शन मैनेजमेंट वाली क्लास आपने डिक्लेयर किया था, ये वाली क्लास हाइबरनेट ट्रांजैक्शन मैनेजर। अब आप अगर रन करते हो तो आपका काम हो जाएगा। ये रीलोड हो रहा है, इसको रीलोड हो जाने दो, ठीक है, इसको रीलोड हो जाने दो, तो देखोगे थोड़ा टाइम लगेगा, उसका रीलोड हो जाएगा। आ जाते हैं और क्या करते हैं हम लोग अपने प्रोजेक्ट को रिफ्रेश कर लेते हैं, ठीक है, और फिर से ऐड करने की कोशिश करते हैं। लिख देते हैं फर्स्ट टू डू, और यहाँ लिखते हैं this is my first to do, और ऐड टू डू पे क्लिक करते हैं तो आप देखोगे सक्सेसफुली एडेड। और अगर हम यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हैं अपने डेटाबेस को, टू डू मैनेजर टेबल के अंदर चलते हैं और टेबल को ओपन करते हैं, तो आप देखोगे यहाँ पे टू डू आ चुका है। One, this is my first to do, date आ गई है, फर्स्ट टू डू आ गया। अगर आप दूसरा टू डू ऐड करते हो, ठीक है, लिख देते हैं second to do, this is my second to do, और ऐड टू डू पे क्लिक करते हैं तो आप देखोगे आपका एक टू डू और आ गया है। इसी तरह आप थर्ड टू डू ऐड कर दीजिए, यहाँ पे लिख दीजिए third to do, this is my third to do, और ऐड टू डू पे क्लिक करते हैं तो आप देखोगे इसी तरह आप टू डू ऐड करते जाओगे। अभी बेसिकली हाइबरनेट को हम लोगों ने यूज़ कर लिया है और स्प्रिंग क्या कर रहा है, हाइबरनेट को यूज़ करके डेटा आपके डेटाबेस में सेव कर रहा है। अगर आप व्यू पे जाओगे तो यहाँ पे ये सारे डेटा आ रहे हैं आपके, कहाँ से, ये सारे डेटा आ रहे हैं आपके डेटाबेस से। इसको मैं प्रूफ करके दिखाता हूँ। अगर आप सारी चीज़ बंद कर दोगे और अपना सर्वर भी बंद कर दोगे, अपना सर्वर भी बंद कर दोगे, यहाँ से अपना सर्वर हम लोग ऑफ कर देते हैं, और अगर मैं फिर से रीरन करता हूँ अपना प्रोग्राम, तो पहले हमारे प्रो, प्रोजेक्ट में डेटा गायब हो जा रहा था, बट अब हमारे प्रोजेक्ट में डेटा गायब नहीं होगा। आप देखोगे क्योंकि वो सारा डेटा ऑब्वियस सी बात है आपके डेटाबेस में रखा हुआ, तो डेटा गायब कैसे होगा, डेटा गायब कैसे होगा। और आप क्या कर सकते हो, अब आप हाइबरनेट की कॉन्फ़िगरेशन कर लिया है, अब कुछ चीज़ें मैं इंपॉर्टेंट बताता हूँ। सबसे पहले ये प्रोग्राम चल जाए, उसके बाद मैं ये प्रूफ कर दूँ कि हाँ भाई परमानेंट डेटाबेस में डेटा सेव हो रहा है। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ। कुछ लोगों को लग रहा होगा कि ये बहुत हेक्टिक चीज़ है, बहुत बड़ी चीज़ है, बट ऐसा कुछ नहीं है। ये देखोगे सारा डेटा आपका आ गया है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सारा डेटा आ गया है। नया डेटा ऐड करोगे तो वो नया डेटा भी ऐड हो जाएगा। अगर आप लिखोगे फोर्थ टू डू, लिख देते हैं this is fourth to do, और आप ऐड टू डू पे क्लिक करोगे तो आपका एक टू डू और आ गया। इस तरह आप समझ गए सारी चीज़ें क्या कैसे हो रही हैं। अब ध्यान से देखिए, ये सारा कोड मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दूंगा, लिंक दूंगा, उस लिंक को क्लिक करिएगा। और अगर आपको तभी चीज़ समझ में आएंगी अगर आप हम लोग मेरा वीडियो ये वाला जाके देख लीजिएगा सबसे पहले, तब वो तो ठीक है, चलिए बात आपने वीडियो देख ली। उसके बाद जब ये कोडिंग है, बेसिकली ये कॉन्फ़िगरेशन की कोडिंग थी जो मैंने सबसे पहले ड्राइवर मैनेजर बनाया था, ड्राइवर मैनेजर डेटा सोर्स बनाया था, उसके बाद मैंने लोकल सेशन फैक्ट्री बीन बनाया था, उसके बाद मैंने hibernate टेम्पलेट बनाया, फिर ट्रांजैक्शन बनाया। लोगों को लग रहा होगा डिफिकल्ट है, बट एज सच कुछ डिफिकल्ट नहीं है। एक दो बार बस प्रैक्टिस करने की बात है। इस फाइल को आप सेव करके रखिएगा अपने पास, कभी भी यूज़ करना हो तो यूज़ करिए। बस अब आपको क्या करना है, अब आप मान लो इस प्रोजेक्ट में कोई और एंटिटी जोड़ना चाह रहे हो, आपको सिंपली एंटिटी बनानी है, उसका डाओ बनाना है और यहाँ पे आके सिंपली जोड़ देना है, दैट्स इट। तो होपफुली आपको वीडियो समझ में आया होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और ये दोनों वीडियो मैं क्या करूँगा अपने प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगा। और आप क्या करिएगा, इसको प्रैक्टिस करिए एक दो बार, दो बार, तीन बार, क्योंकि बाद में जब आप स्प्रिंग बूट सीखोगे तो आपको कॉन्सेप्ट ये सारी चीज़ें आनी चाहिए। सो, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसके नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching this video, bye bye.